नमस्कार आज की इस खास पेशकश में मैं अश्वरिया आप सभी का स्वागत करती हूँ जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें महराष्ट्र में हनुमान चालीसा का पाट करने पर गिरफतारी किये जाने पर देश का शिर्ष कोड भी गभिर है तो राज्य के डिप्टी सीएम अजित पवार ने कहा कि सरकार को कोई अल्टिमेटम नहीं दे सकता महराष्ट्र में सभी धर्मस्थालों पर ध्वनी प्रदुशन को लेकर सुप्रिम कोड का अदेश लागू है वही हनुमान चालीसा विवाद में सांसत नमनी तराना गुरुवार को मुंबई की भाईखला जेल से रिहा हो गई इसके बाद उन्हें चेकप के लिए लिलाव का भी समर्थन मिल रहा है प्रदेश की इन पाज बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही है हमारे साथ महराष्टर में हनुमान 40 का पाट करने पर गिरपतार किये जाने पर शेर्श कोर्ट भी अब गंबीर है आज सुप्रीम कोर्ट में राष्टर दोह कानून को चुनोती देने वाली याचिकाओ पर आगे सुनवाई हुई इस दोरान एटोर्नी जनरल वेनु गोपाल ने पिठासिन जजो से कहा कि देश में क्या चल रहा है यह कल आपने देखा होगा मैं समझता हूँ कि राष्टर दोह कानून को लेकर व्यापक गैडलाइन की जरूरत है इस कानून को खारिज नहीं किया जाना चाहिए सुनवाई के दोरान एट जी ने महराष्टर में हनुमान 40 का पाट करने पर राष्टर दोहो के तहट राना दमपत्ती की गिरपतारी वह बाद में जमानत पर रिहाई का भी जिक्र किया अब राष्टर दोहो कानून की समवैधानिक वैदता को चुनवती देने वाली याचिकाओ पर सुप्रिम कोट ने केंद्र से जवाब मांगा है इस पर एजी ने कहा कि वकिलों ने इसका प्रारूप तयार कर लिया है इसे दाखिल किये जाने के पूर्व सक्षम अधिकारियों से मन्जूरी लेना है सरकार जवाब दाखिल करे तब तक सुनवाई सगित कर दी जाए इसके बाद सुप्रिम कोट ने केंद्र को जवाब दाखिल करने के लिए 9 माई तक का वक्त दे दिया 10 माई को शिर्ष कोल्ड भादवी की धारा 124-1 के तहत आने वाले राष्टर दोह की सब्वैदानिक वैदता को चुनवती देने वाली याचिकाओ को बड़ी पीट को भेजा जाना चाहिए या नई कान्योनी जानकर मानते हैं कि इस दिशा में सुप्रीम कोल्ड कोई नजीर पेश कर सकता है क्योंकि अब सब्वेदंशिल मुद्दों को भी अपने फायदे के लिए तोड मरोडा जा रहा है महराष्टर की मज्जीदों पर लगे लाउड स्फिकर से अजान बंद कराने की मांग को लेकर मनसे प्रमुक राश्ठा करेदवरा किये गये आंदोलन को लेकर रकापाववा कॉंग्रेस ने निशाना साधा है महराष्टर में सभी धर्मस्तलों पर ध्वनी प्रदुशन को लेकर सुप्रीम कोट का आदिश लागू है सरकार कानून वह सविधान के अनुसार चलती है यदि कोई भी कानून तोड़ेगा तो कठोर कारवाई होगी इससे पहले मंसे प्रमुक राश्ठाकरे ने राज्य सरकार को अल्टीमेटम दिया था कि वह तीन मई तक मजजिदों पर लगे लाउड स्पिकर हटा ले इसके साथ ही उन्होंने जनता से अपिल की थी कि यदि लाउड स्पिकर नहीं हटे तो वे अजान के वक्त जोर की आवाज में लाउड स्पिकर पर हनुमान चालिसा बजाए अजित पवार ने मनसे प्रमुक का नाम लिये बगर कहा कि कि किसी को भी अल्टीमेटम की भाषा में बात नहीं करना चाहिए यहाँ ताना शाही नहीं है यदि आप ऐसी भाषा बुलना चाहते है तो घर में परिवार जनों के साथ बंद रही है हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है यदि सारवजनिक रूप से ऐसे बयान दिये तो याद रखे सरकार वा देश कानून वा सवविधान से चलता है सभी के लिए नियम बराबर है उधर महराष्टर कॉंग्रेस ने दावा किया कि मज्जीदों पर लौड स्पिकर को लेकर मंसे प्रमुक राष्ठाकर की आपत्य से हिंदूों को ज़्यादा नुक्सान हुआ है अजान बन कर दी गई है लेकिन काकड आर्ती भी बन्द हो गई है चर्ष, गुर्द्वारे और बोद्धमंदिर भी लौड स्पिकर का उपयोग नहीं कर पा रहे है हनुमन चालीसा विवात में सांसद नौनित राणा गुर्वार को मुंबई की भायखला जेल से रिया हो गई इसके बाद उन्हें चिकप के लिए लिलावती अस्पताल ले जाया गया इससे पहले दिन में मुंबई की बोरिवली कोर्ट ने नौनित राणा और उनके पतीव विधायक रविराना की रिहाई का आदेश जारी किया था राणा दमपती को यह गोशीत करने के बाद गिरपतार किया गया था कि वे महाराष्टर की मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के आवास के बाहर हनुमान चालिसा का पार्ट करेंगे राणा दमपती से जमनत राशी की ताओर पर प्रतेक से 55,000 रुपे लिये गये बुरियुली कोट से राणा दमपती के वकीलों की एक टीम रविराना की रिहाई के लिए तलोजा जेल के लिए रवाना हुई और दूसरी टीम भायखला जेल के लिए रवाना हुई जहां नवनित राना बंद थी नौनित राना के वकिल ने उनकी रिहाई आदेश की एक प्रती भायखला जेल के भाहर रखी जमानत पेटी में डाल दी थी नौनित राना और रविराना को बुधवर सुबर जमानत दी गई थी उन्हें कल जेल से रिहान ही किया गया क्योंकि उनकी रिहाई के आदेश संबंदीत मैजिस्ट्रेट अदालत से नियत समय पर प्राप्तनी किये जा सके MP MLA दमपत्ती को 23 अपरेल को उनकी मुंबई आवाज से गिरपतार किया गया था दरसल उन्होंने गोशना की थी कि वे बांदरा में उद्धो ठाकरे के घर के भार हनुमान चालिसा का पार्ट करेंगे देश दुरोह और दुश्मनी को बढ़ावा देने के आरुप में गिरपतार नवनित राणा को बुधवार को स्पॉंडिलाइसिस के इलाज के लिए भाइकला जेल से जेजे अस्पताल में स्थाना अंतरिट कर दिया गया था बाद में श्याम को उन्हें वापत जेल ले जाया गया सांसद नवनित राणा को सुप्रीम कोट से एक और राहत मिली है उच्चतम नयायलय ने आज कहा कि वह जुलाई में लोकसभा सांसद नवनित को और राणा की उस अपील पर सुनवाई करेगी जिसमें बंबई उच्चे नयायलय के जाती प्रमान पत्रों को रद्द करने के फैसले को चुनोती दी गई थी निर्दली असांसद नवनित को और राणा महरस्टर की अनुसुचित जाती के लिए आरक्षित अमरावती निर्वाचन ख्षेत्र का प्रतिनी धित्व करती है नयमूर्थी वीनित सरन और नयमूर्थी जेके महेश्वरी की पीट ने मामले पर सुनवाई को स्थगित कर दिया इससे पहले राणा की और से पेश वरिष्ट अधिवक्ता मुकुल रोधगी ने कहा था कि उन्हें कुछ समय चाहिए इस पर पीट ने कहा कि हम जुलाई में मामले पर सुनवाई करेंगे लिहादा आप छुट्टियों के बात नई पीट परजी तरीके से जाती प्रमान पत्र हासिल किया गया अदालत ने राणा पर दो लाक रुपए का जुर्माना भी लगाया गया था राणे ने 2019 में अमरावते से चुनाव जीता था उन्होंने अपने हलप नामे में दावा किया था कि वह मोची जाती से नाता रखती है चु लोगोनी हनुमान चालिसा बजाय जाएगा इसके बाद प्रदेश भर में सैकडो महराष्ट नव निर्मान सिना की कार्यकरता हिरासत में ले लिये गये इसके बाद शाम को वी प्रेस कॉनफरेंस में राज ठाकरे ने कहा कि जब लौड स्पिकर पर अजान होगी हनुमान च कर रहे थे शायद इसलिए कही न कहीं शिवसेनिक राज के समर्थन में दिख रहे मुंबई में एक पूर्वे शाखा प्रमुक ने कहा कि हम अज समयत कैसे हो सकते हैं बाला साहिब की यह स्थिती रही है हमें राज के बज़ा इस मुद्दे को उठाना चाहिए था शिवसेन डैमेज कंट्रोल के लिए लगातार केंदर सरकार के पाले में लौड़ स्पिकर की राजनितिक गेन को डाल रही है वह एक तीर से दो शिकार करने की फिराक में है लेकिन शिकार कमजोर नहीं वह हिंदुत्व का चोला ओड़ कर और मदभुत हुआ है इंकम टैक्स विभाग को सुप्रिम कोर्ट से बड़ी रहत मिरी है सुप्रिम कोर्ट ने 31 मार्श 2021 के बाद असंशोधित धारा 148 के तहट भेजे गए उसके नोटीस को सही ठेराया है तो दिल्ली से महस धाई घंटी की दूरी पर बड़ी आतंकी साजिश बे नकाब हुई ह हरियाना के करनाल जिले से चार संदिक्द आतंकवादियों को गिरफतार किया गया है वही जम्बू के सांबा इलाके में बाड के पास सामान्यक शेत्र में एस संदिक्द सुरंग का पता चला है बेसेट इस सुरंग का पता लागया है इसी बीच हरियाना के बल्लबगड से चायन सा एरिया के नरियाला गाउ में शम्शान घाट में जम कर हंगामा हो गया। 25 साल के बुजर्ग की मौत के बाद उनके साथ बेटों में ऐसा जगड़ा हुआ कि लाते गूसे चल गए। तो उदर प्रशान के शोर ने पटना में प्रेस कॉनफरेस का कहा कि वह विलाल कोई राजनितिक दल नहीं बनाने जा रहे है। पहले वह बिहार के लोगों से 3-4 महिने संबाद करेंगे। देश भर की इन पास बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ। को रहत मिली है। लेकिन जिसे नोटिस मिला है उसके लिए चिंता की बात है। यह नोटिस एक अपरेल 2021 से जून 2021 के बीच भेजे गये थे। इलहबाद, बॉंबे, कोलकत्ता, दिल्ली और राजस्थान हाई कोट में इस नोटिस को चुनोती भी दी गई थी जिसे तमाम कोट ने गलत करार दिया था। वही अब जब मामला सुप्रीम कोट पहुचा तो वहाँ पर आयकर विभाग के इन सभी नोटिस को सही करार दिया गया है। टैक्स नोटिस को सिस्टम के टैक्स लॉजिक्स के आधार पर जारी किया जाता है। करदाता केवल तभी इस तरह के नोटिस से बच सकते है जब वे यह सुनिश्चित कर ले कि टैक्स रिटन सही तरीके से सही समय पर भरा गया हो ITR और फर्म AS 26 में भरे गए इंकम के डिटेल्स में एक समान हो, बैंक अकाउंट में जमा और निकासी एक सिमा के अंदर हो और ITR में mutual fund या शेयरों को खरीदने या बेचने की जानकारी दी गई हो, ऐसा नहीं करने पर आप बड़ी मुसिवत में फच सकते हैं अगर नोटिस किसी मामुली गलत की वज़़े से आया है तो उसका स्पस्टी करन देते वे जवाब दे दिल्ली से महस धाई गंटे की दूरी पर बड़ी आतंकी साजिश बे नकाब हुई है हरियाना के करनाल जिले से चार संदीग द आतंकवादियों को गिरपतार किया गया है इनके पास से भारी मात्रा में हतियार बरामद हुआ है पुलिस के अनुसार बरामद विस्पोटकों में तीन आईएडी भी शामिल है चंडिगर करनाल आईएबी की टीम पकड़े गए आतंकीयों से पूछताच कर रही है पुलिस की कई टीम में मामले की जाच में जूटी हुई है इसके अलावा बम निरोदक दस्ता भी मौके पर मौजुद है सुरक्षा एजंसियों की माने तो आतंकवादियों ने दिल्ली को धहलाने की साजी शरची थी गनिमत ये रही कि चाक्चाववन सुरक्षा एजंसियों की वज़ा से इने दिल्ली पहुचने से पहले ही पकड़ लिया गया करनाला और दिल्ली के बीच 118 किलोमिटर का फासला है माना जा रहा है कि अगर आतंकी दिल्ली पहुचने में काम्याव हो जाते तो बड़ी आतंकी वारदात को अंजाम दे सकते थे चारो संदिक दा आतंकवादियों को गुरवार सुबह चार बजे करनाल के बस्ताड़ा टोल पलाजा से गिरपतार किया गया पकड़े गए आतंकीयों के बारे में खुफिया इंपूट मिला था ये सभी इनोवा गाड़ी में जा रहे थे शुरुवाती जाच में पता चला है कि ये सभी पंजाब से दिल्ली की तरब जा रहे थे आतंकीय एक इनोवा में सवार हुकर करनाल के रास्ते दिल्ली पहुचने की फिराग में थे लेकिन हाल ही में पंजाब के पटियाला में हुई हिंसा और तमाम खुफिया इंपूट की वज़े से सुरक्षा एजंसिया पूरी तला अलर्ट थी बताया जा रहा है कि दिल्ली के रास्ते ये संदिक्द आतंकी महराष्ट के नांदेड जा रहे थे जम्मू के सामबा इलाके में बाड के पास सामन्यक्षेत्र में एक संदिक्द सुरंका पता चला है बीएसेप ने इस सुरंका पता लगाया है ऐसा माना जा रहा है कि आतंकियों की तरप से अमरनात यात्रा पर हमले की साजिश रची गई थी जिसके चलते इस सुरंग का निर्मान किया गया था B.S.P. के मुताबिक अमरनात यात्रा को बाधित करने के लिए आतंकियों की ये साजिश थी जिसे विफल कर दिया गया BSF का कहना है कि डेड़ साल में पाचवी बार सुरंग बिली है सामबा में जिस सुरंग का पता चला है वह पाकिस्तान की ओर से 150 मिटर तक खोदी गई थी इसके रास्ते आतंग की गुसफेट की साजी शरची जारी थी इस सुरंग के जरिये आतंग की भारत में दाखिल होने की कोशिश करते है इस समय जमीन पर सुरक्षा बलो की कड़ी सतरता की वज़़ से आतंग की अलग-अलग तरीकों से जम्मु कश्मेर में दाखिल होने की कोशिश कर रहे है सुरक्षा बलो का कहना है कि सुजवा एंकाउंटर के बाद पूरे इलाके में सगन जाज जारी है सुरक्षा बल ये पता लगाने की कोशिश कर रहे है कि इसके पीछे की सातंकी गुरूप का हाथ हो सकता है और उसके हाथ कितने लंबे है बतादे के इंटरनेशनल बॉल्डर से लगे कई इलाकों में इससे पहले सुरंगे मिलती रही है 29 अगत 2020 में चक फकेरा पोस्ट से 3 किलोमीटर दूर बैंगलाड में भी सुरंग मिली थी बैंगलाड के बाद 22 नवंबर 2020 को सामबा बॉल्डर पर ही रीगाल के पास बीएसेप के तलाशी अवियान में सुरंग खोजी गई थी वही जनवरी 2021 में कठुआ के हिरानगर में सुरंग मिली थी हरियाना के वल्लबगर्स्ती चायनसा एरिया के नारियला गाओ में बुधवार को हंगामा हुए 85 साल के बुजुर्ग की मौत के बाद उनके साथ बेटों में ऐसा जगड़ा हुआ कि लाद घुसे चल गए शव को शमशान घाट ले जाते समय तीन बार मारपिट हुई इस बात की जानकारी पुलिस को दी गई पुलिस की मौजुदगी में बुजुर्ग का अंतिम संसकार किया गया अभी किसी भी पक्ष की ओर से पुलिस को शिकायत नहीं दी गई है वही मारपिट में घायल तीन लोगों को अस्पताल में भरती करवाया गया है पुलिस के अनुसार नरियला गाउ निवासी एक व्यक्ति की बुधवार सुभ मौत हो गई थी मौतक व्यक्ति के साथ बेटे है जो अलग-अलग रहते है पीता की मौत पर एक बेटे ने बड़ा मौत्य भुच कारेकरम करने के लिए कहा जिसका छे बेटों ने विरोत किया इस दवरान बेटों के बीच कहा सुनी होने लगी गाउ के सगे संबंधियों ने जैसे तैसे मामले को शान्त करायाए और बुजोर्ग की शओ को 심शान घाट ले जाने लगे इस दवरान रास्ते में फिर से बेटों के बीच जगड़ा होने लगा, जगड़ा मारपिट में बदल गया, शव यात्रा में चल रहे हैं लोगों ने शव को रोड किनारे साइड में रखकर मामले को शांत कराया, जिसके बाद सभीश मशान घाट में पहुचे, बताया जाता उन्हें पटना में प्रेस कॉंफरेंस कर कहा कि वह फिलाल कोई राजनीतिक दल नहीं बनाने जा रहे है, उन्होंने कहा कि पहले वह बिहार के लोगों से तीन से चार मैने सववात करेंगे, प्रशान किशोर ने कहा कि दो अक्तोबर से वह पश्चिम चंपारंड से पदिया मंत्री है, लालू यादवर और उनके समर्थों को का मानना है कि 15 साल के शासन में सामाजिक नय का शासन चला, उनका कहना है आर्थिक और सामाजिक रूप से जो पिछड़े थे उनको उनकी सरकार ने आवाज दिया, 2005 से जब नितिश कुमार के सरकार है तब से उनके समर्थो का मानना है कि उनकी सरकार ने आर्थिक विकास और दूसरी सामाजिक पहलों पर ध्यान दिया है और विकास किया है, दोनों ही बातों में कुछ तो सच्चाई है, लेकिन इस बात में भी सच्चाई है कि लालू और नितिश के 30 साल के राज के बाद भी बिहार देश का सबसे पिछडा और सबसे गरीब राज्य है, इस सच्चाई को कोई जुटला नहीं सकता है, अगरनी राज्य की शिरेणी में आने के लिए बिहार को नई सोच नए प्रयास की जरूरत है, अगर 4-5,000 लोग कहेंगे कि हमें किसी राजनेतिक पार्टी बनाने की जरूरत है, तब हम उसकी घुशना करेंगे, यहां काम अगस्टिय सितंबर तक पूरा कर लिया जाएगा, रूस ने कहा है कि उसकी सेनाओ ने परमानों मिसाईले दागने का अभ्यस किया है, जानकार इसका आशय परमानों युद्ध से लगा रहे है, तो यहां भी माना जा रहा है कि युक्रे आइडिया खुफिया एजंसियोंने गुरुह मंत्रालय को पाकिस्तान की खुफिया एजंसी, ISI को लेकर अलड किया है, रिपोर्ट के मुताबिक, गुरुह मंत्रालय को ISI द्वारा करतारपुर कोरीडोर के दुरुपयों के बारे में सचेत किया गया है, तो उधर चान्द और मंगल के बाद इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाइज़ेशन अब शुक्र ग्रहर पर स्पेस क्राफ्ट भेजने की तयारी कर रहा है दुनिया भर की इन पाज बड़ी और खास ख़बरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही है हमारे साथ बीते 70 दिनों से जारी यूक्रेन जंग में परमाणू हमले का खत्रा बढ़ता जा रहा है अब रूस ने कहा है कि उसकी सेनाओं ने परमाणू मिसाइले दागने का अब्भयस किया है सिमिलेटर पर आधारीत परमानू मिसाइलों का यह अभ्यास रूस के केली निन ग्राद में किया गया रूस के रक्षा मंत्राले के अनुसार उसकी सेना ने मिसाइल प्रनालियों, हवाई क्षेत्रों और मिसाइल दागने में सक्षम, सुरक्षित बुनियादी ढाचे जैसे लक्षों पर एक से दादा हमलों का अभ्यास किया बतादे की गच 24 फरवरी को युकरेन पर हमले के बाद से दोनों देशों के बीच जंग जारी है इस बीच रूस की और से कई बार परोक्ष परमानू हमले की चेतावनी दी जा चुकी है बुधवार को यूरोपिय संग के सदस्यों पोलेंड और लिथुआनिया के बीच स्थित बाल्टिक सागर पर स्थित रूसी सेना के ठीकाने पर युद्धवैस के दवरान परमानू हमले में सक्षम इसकंदर बैलेस्टिक मिसाइल प्रणाली के कुरूतरिम इलेक्ट्रोनिक लॉंच का अब्भैस किया गया इस कुरूतरिम अब्भैस में छदम दुश्मन के कई ठीकानों पर हमले किये गये इसके संभावित पलटवार से बचने के उपायों का भी परिक्षन किया गया परमानू अब्भैस में हमले के कारण फैलने वाले विकिरन वो रासानी कसर का भी आकलन किया गया इस अब्भैस में साउसे दादा रूसी सैनिक वो अपसर शामिल हुए रूस के राष्टरफती व्लादिमेर पुतिन ने 24 फरवरी को यूकरेन पर हमले के बाद से ही अपने देश की परमानू सेना को हाई अलर्ट पर रखा है इस बीच गहराते संकट को देखते वे कई बार रूस की और से तीसरे विश्वय उद्ध की आशंकाय भी प्रगट की गई है उधर रूसी रक्षा मुख्यालाई क्रेमलीन ने कहा है कि यदि पस्चिम देशों ने यूकरेन में दखल दिया तो तेजी से बदला लिया जाएगा जानकारों का कहना है कि रूस के सरकारी चैनल हाल ही में कई बार देश के परमानु अस्तरों के उपयक को लेकर जनता को अगवत करा चुकी है यूकरेन के साथ जारी युद्ध में अपने नुकसान को कम करने के लिए रूस रोबोट का इस्थेमाल कर सकता है रूसी मिल्टरी एक्सपर्ट विक्टर मुराख खोसकी ने कहा कि ऐसा माना जाता है कि रूस रोबोटिक्स के मामले में पीछे है लेकिन असलियत इसके एकदम उलट है रूस के अलावा दुनिया में किसी भी सेना के पास रोबोटिक्स की इतनी विविश्रिनी नहीं है और जिस तरह रूस ने हाल ही में इस खेत्र में इन्वेस्टमेंट किया है उससे यह स्थिती आसानी से बदलने वाली भी नहीं है विक्टर ने कहा कि आज की रूसी सेना 1930 के दशक में रिमोट से चलने वाले टैंक बनाने वाली रेड आर्मी के उत्तरादिकारी है रेड आर्मी ने दूसरे विश्वय उद्ध के दवरान टेली टैंक्स बनाये थे जो एक ऑपरेटर द्वरा लगबग 0.3 से 0.9 मिल तक रे लिमानों को बनाया और मैं व्यक्तिगत तोर पर रिमोट कंट्रोल से चलने वाले आधुनिक टैंक के प्रोजेक्ट में शामिल रहा हूँ इन क्षेत्रों में रूस ने जबरदस्त प्रगति की है हालाकि वह ड्रोन टेक्नोलोजी के मामले में थोड़ा पीछे है लेकिन पर हमला भी किया जा रहा है। यूकरेन में चल रहे भीषन युद्ध के बीच रूस के महाविनाश के प्लेण को उड़ाय जाने के बाद सीट रूस के महाविनाश के प्लेण को मासकों के एकाश में उड़ाय था। अमेरिका का E-4B नाइट वाच प्लेन युद्ध के सूरत में हवा में कमांड सेंटर के रूप में काम करता है। इसके जरी अमेरिके राश्टरपती दुनिया में कही भी परमानु हमला करने का आदेश दे सकते है। बोईंग कमपनी का E-4 Advanced Airborne कमांड पोस्ट एक राणनितिक कमांड और कंट्रोल मिलिटरी एरक्राफ्ट है जिसका संचालन अमेरिकी वायू से न करती है। इससे पहले रूस इलूशन IEL-80 वीमान बहुत नीचली उडान भरते देखा गया था। रूस का यह वीमान ऐसे समय पर हवा में देखा गया है जब यूकरेन युद्ध को लेकर परमानू हमले का खत्रा मंडर रहा है। रूस के अधिकारियों ने इस बात की पूश्टी की है कि IEL-80 वीमान को रूस के विक्टरी डे पर प्रदर्शित किया जाएगा। इस रूसी वीमान का वीडियो अभ्यास का बताय जा रहा है। पिछले सप्ता अमेरिकी महाविनाश का प्लेन ब्रिटेन के आकाश में दिखाई दिया था। यहाँ अमेरिकी सेना का कमांड सेंटर है और परमानू हमला होने की सूरत में राष्टरपती, रक्षामंत्री और सेना प्रमुक इसमें सवार होकर अमेरिकी परमानू हत्यारों को नियंत्रेद कर सकते है। इसमें अत्ताध्यूनक संचार उपकरण लगे है जिसके जरीय सीधे अमेरीकी सिना से संपर्क किया जा सकता है किंद्रिय खुफिया एजेंसियों ने ग्रोह मंत्राले को पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईसाई को लेकर अलट किया है रिपोर्ट के मुताबिक ग्रोह मंत्राले को आईसाई द्वरा करतारपूर कोरिडर के दुरोपयोग के बारे में सचित किया गया है मंतरालाए को भेजे गए रिपोर्ट में कहा गया है कि I.S.I. अधिकारी भारतिय तिर्थयात्रियों से जानकारी इकट्टा करने की कोशिश कर रहे है सुत्रों के हवाले से बताया है कि आयाचाई और पाकिस्तान के खुपिया वियोरों के अधिकारी करतारपूर कोरेडर के किनारे मुवजुद रहे है गुरुह मंत्राले को भेजी गए रिपोर्ट के मुताबी अधिकारियों को भारत से जाने वाले तिर्थयात्रियों से संपर्क करके जानकारी इकट्टा करने की कोशिश करते देखा गया है बतादे की गुरुद्वारा डेरबाबा नानक गुरुदासपूर से पड़ोसी देश गुरुद्वारा दरबार साहिब तक बिना विजा की तिर्थयात्रा की सुविदा के लिए भारत और पाकिस्तान सरकार ने सय यूक्त रूप से करतारपूर कॉरिडोर का निर्मान किया ह कॉरिडोर का शिलानयास 26 नवंबर 2018 को पीम नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था अधिकारियों ने कहा है कि भारत ने गलियारे के दुरुपयों को लेकर गंबिर है और हमने एजेंसियों से और सबूत और दुरुपयों के मामले जमा करने के लिए कहा है ताकि मामले को पाकिस्तान के अधिकारियों के सामने उठाया जा सके इंटेलिजन्स के सुत्रों ने कहा है कि कॉरिडोर का इस्थेमाल व्यबसाइक बैठोकों के लिए भी किये जाने की रिपोर्ट है जिसे कॉरिडोर को चालू करने के लिए दोनों देशों के बीच हस्ताक शरीत एक समझोते के अनुसार अनुमती नहीं थी चांद और मंगल के बाद इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन अब शुक्र ग्रह पर भी स्पेस क्राप्ट बेजने की तैयरी कर रहा है इसरो के चेर्मन S. सुमनाथ का कहना है कि भारत के पास शुक्र के लिए मिशन बनाने और लांच करने की ख्रमता मौझूद है सुमनाथ कहते है कि यह मिशन शुक्र के वातावरण को स्टडी करने के लिए लांच किया जाएगा जानकरी के मुताबिक शुक्र का वातावरन काफी जहर इला है और पूरा ग्रह सल्फिरिक असेट के बादलों से ढखा हुआ है सुमनात के अनुसार शुक्र पर स्पेस क्राप्ट बेजने के लिए सालों से रिसर्च की जा रही है और अब इसरों के पास इस मिशन के लिए प्लान तयार है शुक्र को पूर्थवी का जुडवा माना जाता है इनका आकार और माप काफी हद तक मिलता जूलता है साथी इनकी रचना भी एक दूसरे के समान ही है अमेरिका समित कई देश शुक्र पर सालों से रिसर्च कर रहे है वज्ञानी की इस ग्रह पर मिशन भेज कर ये जानना चाहते है कि आखिर कब और कैसे शुक्र के वातावरन में बदला हुआ दरसल वज्ञानी को का मानना है कि एक समय पर शुक्र भी पृत्वी की तरह ही रहने लायक था हाला कि क्लाइमेट चेंज के कारण उसका वातावरन जहरिला बन गया सोमनात का कहना है कि उनकी टीम मंगलियान और चंद्रयान जैसे सफल मिशन्स की तरह ही शुक्र मिशन पर भी काम करेगी फिलाल इस मिशन के लिए स्पेसक्राट कब तयार होगा इस बारे में सोमनात ने कोई जानकरी नहीं दी है लेकिन कहा है कि हमारा लक्ष शुक्र पर कुछ नया ढूंड़ना है जिन चीजों पर पहले ही रिसर्च की जा चुकी है हम उनसे कुछ अलग हो जेंगे तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे तब तक देखते रहें वीके बी न्यूस नमस्कार